कि आजाओ दोस्तों तो एक्सरसाइज 4.2 और इन चीजों को बड़े ध्यान देखें कि देखो क्या है कि अभी समय काफी क्रिटिकल चल रहा है पूरे वर्ड की तो हमारी मजबूरी है यह वीडियो आपके पास पहुचाना बिना टाइम खराग किये तर्टे 4.2 का फर्स्ट क वो मैंने आपको करा नहीं क्योंकि वो बड़ा इजी है क्योंकि है आपको सेकिट पार्ट अगर समंझ में आ गया तो पार्ट बड़ी ईजली समझ में आ जायागा और शायद करना क्या है मैं फिर दुबारा से कहता हूं कि को आप पढ़े ध्यान से पढ़े उसके बाद में जवाब देने की कोशिश करें इसके निकालने के कही सारे तरीके हैं तो अब उनके बारे माँ बता नहीं रहा है तो अभी हम फैक्टराइजिशन के बारे माँ बात करेंगे यानि कि हम इसके फैक्टर करने हैं हमारी इक्वेशन गें दिखिए चोल मैं बारे मैं पास और संब से पहले हमें क्या चलना पदा है और सी की मल्टिक्लिकेशन के लिए यानि कि तू मुल्टिक्लाइट वाय और माइनस 6 इधर देखिए 2 multiplied by minus 6 इसकी multiplication आ गया हमारे बास माइनस 12 अभी factorization यानि कि इसके factors हमें करने हैं अभी minus को आप भूल जाएए बिल्कुल यह minus को भूल जाएए क्या है क्या नहीं है अभी सिर्फ आप number को याद रखिए अभी इसके factor देखिए 12 के factor क्या हो सकते है 1 x 12 बिल्कुल हो सकते है 2 x 6 यह भी हो सकते है 3 x 4 यह भी हो सकते है फिर 4 x 3 रिपीट होने लगे तो आप महीं पर छोड़ दीजी इसको यान 3 x 4 और 4 x 3 में कोई ज्यादा difference नहीं है ज्यादा कर बिल्कुर सेम ही है दोनों तो अभी आप देखिए इसके factors आगे यह तीनो factors आगे अभी आप देखिए इधर आईए मेरे साथ यहां पर आईए आप बीपे अभी क्या है multiply तो इनकी आगी minus 12 या 12 इनकी multiplication दोनों की 12 आने चीए और minus या plus करके हमारे पास आना चिए कितना 1 तो अभी इसके factor देखिए 12 को 1 से ना plus करने पर 1 आता ना minus करने पर काट दीजिए यह हमारा factor ने जाया तू को 6 से प्लस करने पर माइनस करने पर कहीं भी 1 नहीं आता है काट दीजिए इसको 3 और 4 को प्लस करने पर तो 7 आता है बट माइनस करने पर 1 आ जाता है तो 4 और 3 को माइनस करने पर 1 इसका मतलब हमारे पास टैक्टर है यह 3 और 4 अब आता है प्लस और माइनस यह मैं आपको एक वीडियो जादा बन जाएगी तो कोई प्रोब्लम नहीं है अभी कहा है बन आना चीए हमारा आपका साइन क्या होना चीए प्लस तो आपको जो बड़ा जो फेक्टर है वो प्लस का रखने यानि 4 प्लस और 3 माइनस का आ जाएए देखिए हमने 1 को तोड़ लिया यानि 1 के इसको तोड़ लिया आपने 4x-3x और माइनस में 6 इस इपल टो जीरो यह अब जैसे आप फैक्टर करते हैं बताने की जादे जरू तो नहीं हुझे 2x इन दोनों में से माइनस 3 को में लिया और एक्स प्लस में 2 यह ए और शो कीजिए आप कि दोनों प्रैकेट्स में सेम एक्वेशन यह सेम प्लिनोमियल साइड है अगे इस इकल तो जीरो अग इन प्लिनोमियल में से एक प्लिनोमियल साब यह लगा दीजिए एक पहर का 2x-3 x plus 2 is equal to 0 तो तो लो क्यों आईधर दिसे इस इकल तो 0 और दिसे इकल तो 0 लो जो एक्स में थिसे इकल तो X इकल तो 3 एपउन 2 और X इस इकल तो माइश 2 3 बाई 2 and minus 2 This is your complete answer तेंक यू अभी ये थर्ड प्वेश्चन सम्झाना चाहिए यह थोड़ा सा पेचीदा है, थोड़ा कॉंप्लिकेटिड है, इतना भी दीजितना कोरोना है, बागी है मुश्किल, थोड़ा सा, इसकी फैक्टराइजेशन में, देखिए, रूट 2X स्प्यर प्लस 7X प्लस 5 रूट 2 इस बल टू 0, बड़ी बात है, दोस्तों या बच्चों इसके फैक्टर्स करना, आप मेतोड वही अपनाएंगे, फैक्टराइजेशन में, A and C का मल्टिप्लिकेशन, चलिए कर लेते हैं, मल्टिप्लिकेशन, मल्टिप्लिकेशन करते हैं, A है रूट 2, and C है 5 रूट 2, इस इकल तू, देखिए, रूट 2 इन्टू रूट 2, और 2 प्लस करने से, और ना ही, माइनस करने से, 2 और 5, यहां पर 7 आ जाता है, 2 प्लस 5 इस इकल तो 7, तो यह फैक्टर हमारे हो सकते हैं, यह 2 और 5 फैक्टर हो सकते हैं, अभी हमने देखने हैं, प्लस और माइनस का, यह क्या चक कर रहें, चलिए, आजेंगे, यहां पर 7X, प्लस प्लस, अरे, यह तो हमारा काम और असान ह हो गया, दोनों प्लस के है, तो क्यों ना हम ऐसा कर लें, कि 2X और प्लस में 5X, 7X को हमने तोड लिया, 2X प्लस में 5X, विल्कुल सेम मेथड as in previous answer, question, root 2, इस में से comment देखी क्या आएगा, एक तो X आ रहा है, हमने ले लिया, अभी root 2 है, यह 2 है, देखिए, 2 कहां से आता है, 2 और root 2 में क्या relation है, चलिए यहां पर, 2 आता है root 2 into root 2 करने से, यह 2 आ गए, तो यह 2 root 2 है, तो हमारे पास 2 root 2 में से 1 root 2 common ले लिया, तो यहां पर बच गया हमारा root 2, प्लस में यहां से 5 common आ रहा, then X और प्लस में root 2 is equal to, यह फिर अन्शोर कीजिए, कि दोनों brackets में polynomial equal हो, equal है, एक तो इन में से ले लिजिए, और, एक root 2 प्लस में, X प्लस में 5, एक यह bracket के बाहर का जो प्लस में यह is equal to 0, this is equal to 0, और this is equal to 0, and X is equal to minus root 2, और X is equal to minus 5, अपर में root 2, यह आपको जोनों रूट आ गया, homework क्या है, first question में, इसका पहला part, इसका fourth part, उसका fifth part, आपने करना है, और याद रखिए, इसको like और subscribe जरूर कीजिएगा, और share करते रहेगे, देकि share जरूर करना है, कि अगर जितने ज़्यादा लोगों के पास जाएगी, उतने ज़्यादा लोग इसका फाइदा उठा पाएंगे, ठीक है ना, तो इस तरह से आपने हमें encourage भी करना है, जैसे हम encourage करना चाहिए, कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका फाइदा उठा सके,